वीदा पिपिल हम भारत के लोग में जो भारत के अंदर 78 में बामसिफ बना था उस बामसिफ के अभी जो बताते हैं लोग 26 के करीब टुकुडे तो बामसिफ के नाम से हैं और भी बहुत सारे लोग हैं जो माननेवर कासी राम जी ने त्यार की थे सीखे थे और फिर उन्होंने, सबने माननेवर कासी राम जी को देखकर, ऐसा जानकर के अगर माननेवर कासी राम जी एक बड़ी हस्ती बन सकते हैं, तो हम भी उसी पैटर्न पे कैडल लगाएंगे, प्रक्सिक्षन देंगे, लोगों को एखटा करेंगे, पैसा एखटा करेंगे, तो इसका नकल का पैटर्न करता ही है, यह नेच्छल आदमी का एक तरीका होता है, और खासरोंसे, जब जब आदमी की सोच भी नकल पे आधरित हो, यानि बंदर जितनी नकल कर सकता है, उतनी नकल पे हो, उसकी अपनी अکल होती नहीं है, या यह कह सकते हैं कि नकल के लिए भी अकल चाहिए तो नकल करने का जो परणाम है वो बहतर नहीं आता यानि कि जो औरिजिनल जिसकी नकल करते हैं उसने तो अपनी अकल इस्तमाल की है मगर जो नकल्ची बंदर होते हैं वो कैईवार उस्तरे से अपना सर भी काट लेते हैं जैसे नाई जब उस्तरे से किसी के बाल बना रहा था डाड़ी बना रहा था तो एक बंदर उसका उस्तरा लेके भाग गया और उसने सोचा कि जैसे नाई बना रहा है वैसे ही मैं अपनी भी डाड़ी बनाऊगा और उसने अपना सर और अपना पूरा गाल काट लिया ये ऐसी स्थिथी हो भी सकती है नहीं भी हो सकती है इस बात पे निर्वर है कि परिणाम कैसे आये हैं क्या जिस व्यक्ति की नकल की है वैसे ही परिणाम आये हैं या परिणाम का पूरा का पूरा बंटाधार हो गया है बहुत सारे बामसिफ के कारे करता है लगबग 20-25 साल से सभी तरह के बामसिफ या उनके जो लोग है या उनके हैड है मैं उनके टश में हूँ, देखता रहता हूँ, देखने की जिग्यासा है क्योंकि धम को जानता हूँ, विपस्णा को जानता हूँ, मनोवि घ्यान को जानता हूँ भगवान बुद्ध की ये अनुकंपा रही है कि समझ आ जाता है चीज़ देखके, पोश्चर देखके, भाव देखके तो अकसर जब बामसिफ का कोई कारे करता कहीं जाता है किसी व्यक्ति के पास सिखाने के लिए, उसको बताने के लिए, विचार देने के लिए या उसको अपने अधिवेशन में ले जाने के लिए मोटिवेट करता है तो वो कहता है कि हम आपके पास आ रहे हैं वो जाता है, वहाँ जाकर बैठता है तो वो कहता है कि हम बामसेफ से आए है सामने वाले व्यक्ति का सीधा सवाल होता है कौन से बामसेफ से आए है जैसे ही वो ये सवाल करता है बामसेफ के कारे करता का सारा उत्साथ हंड़ा पर जाता है उसका चैरा फीका पर जाता है उसकी निगा नीची हो जाती है उसकी हवाईयां उड़ जाती है ठीक ऐसे जैसे 6743 जातियों में जो जाती का नीचे का जाती मानी जाती है जब किसी से ये पूछते हैं कि तेरी जाती क्या उस समय जो हवाईयां उड़ती है वैसी ही हवाईयां ठीक तब उड़ती है जब पू कि उनके जो टीचर है नोंने बताया है अजी बाम सिर्थ तो सारी एक ही है बाम सिर्थ तो बटी हुई है नहीं सब एक बाम सिर्थ है एक ही बाम सिर्थ होती है तो वो जो जिसको सिखाने आये हैं वो बड़ा मनी मन में हसता है अगर वो जानता है तो और नहीं जानता है तो व यह जूतने सारे प्रधान और characterized क्यों है तुम्हारा बामसेफ अगर एक है तो इतने सारे अलग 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 दड़वे क्यों हैं क्योंकि एक बामसेफ का एक सभू है वहाँ के एक प्रचारक है वो बड़े ही शान से और बड़े ही गर्ब से बार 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 अपने भाशन में कहते हैं कि ये जो 6743 जातियां हैं ये दरसल दड़वे हैं दड़वे बाड़े हैं बाड़े जानवरों के इन में बांधा हुआ है सबको बाड़ों में और ये जानवर में एक महर लगाई हुई है जात की और इन में एक बाड़े से दूसरे बाड़े में जाने की अजाज़त नहीं है आप जा नहीं सकते इन बाड़ों को तोड़ो इन जातियों को तोड़ो और आपस में लोग मिलो तब आ जादी होगी वो तो 6743 बाड़े हैं और वोही जो नेता भाषन देता है उसने भी एक बाड़ा बनाया हुआ है यानि जहां वो भाषन दे रहा है उस बाड़े का भी उसने एक नाम रखा हुआ है अपने आपको विचारक कहता है ऐसे ऐसे 10,000 बाड़े बताय जाते हैं जिनको संग्ठन बोलते हैं धम्मिक लोगों के संग्ठन जो भगवान बुद्ध के नाम से धम चलाते हैं मतलब शर्म की बात है कि धम्म में भी बाड़े हैं जो सरकारी करमचारियों के संग्ठने उसमें बाड़े हैं जो बाम सेफ के संग्ठने 26 उससे ज़्यादा भी सकते हैं उसमें बाड़े हैं जो सामाजिक संग्ठने उसमें बाड़े हैं जो राजनितिक संग्ठने उसके ब बाहर के व्यक्तिने आपको जातियों में बाड़ों में बांटा छेजासासो तेतारिस में और आप उन जातियों को तोड़ने के लिए विचारक बने हुए हैं परचारक बने हुए हैं बड़े बुद्धिमान बड़े हुए हैं कहते हैं कि बामसेफ हमारी मा हैं ऐसा emotional sentence कहते ह और फिर दूसा सेंटेस नहीं कहते कि हमने अपनी मा के 26 चुकड़े किये हुए है मतलब हम विचारक हैं मगर हमारा विचार वहां काम नहीं करता जहां बावा साब अमेट कर ये कहते हैं कि संग्ठित रहो ये जो बाड़े हैं ये बाड़े जो चलते हैं ये भक्ती में भी चलते हैं यानि कि जो संथ हैं और जो महाप्रोस हैं उनके भी लोगों ने बाड़े ब्रहे हुए ये मेरा संथ है ये तेरा संथ है ये उसका संथ है ये उसका संथ है सारे जितने भी संथ हैं उनने कहा है कि आपको संगती करनी है आपको पूरा का पूरा सत्संग करना है, एक साथ बैठना है संगती में रहना है, संगत में रहना है मगर वो सारे के सारे नियम का पालंग करना है मगर संगती का और संगत का आर्थ नहीं समझे संगत और संगती का मतलग है कि बिना भेधभाव के सब को एक साथ रहना है और उन्होंने तो संथ और महापुरसों में भेधभाव कर दिया ये तेरा संथ है तो तेरा सत्संग हो गया, तेरी संगती हो गई, तेरी संगत हो गई ये मेरा संथ है तो मेरी संगती हो गई, मेरा संगत हो गई, ये मेरा बाड़ा हो गया मतलब महापुरसों की तो पूरी की पूरी जितनी भी सिक्षा थी उसकी तो वाटी लगा दी कोई मतलब भी नहीं है और दावा इस बात का है कि ये मेरा महापरोस है और मेरा महापरोस है मतलब महापरोस भी बाड़ दिये बुद्ध का जो धम है जो बुद्ध है वो भी बाड़ दिये सरकारी करमचारी बाड़ दिये बाम सेफ जो बनाई थी इसलिए है कि इस सबका एक समू है वो बाड़ दिया तो जब वो सिखाने के लिए जाता है कारे करता तो उसको बड़ी शर्बिंदी की महसूस होती है क्योंकि सामने वाला जानता है कि तुम्हारे अधीवेसन अलग-अलग होते हैं सामने वाला एक बात और भी जानता है कि तुम लोग बार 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 जिकर करते हो सारे के सारे के हमारा एक दुस्मन है हमारा एक दुस्मन है हमारा एक दुस्मन है है आप जा नहीं सकते अगर आप किसी और की मीटिंग में या किसी और के कारेकरे में चले गए तो आपको कोशन हो जाएगा नोटिस हो जाएगा आपका जो ऊपर का आपका जो आका है जो आपको बांद के रखता है जो आपको बंदुआ करके तक से रिखता है वो आपको ध्मकाएगा अरे तुझे इधर रहना है या उधर रहना है तो वहां गया कैसे जब आपका बांसिफ एक है र्विचार एक है तो कारे करताओं के आने जाने पर रोक क्यों है सामने वाला जिसको सिखाते हो वो सब Алता है सब समस्ता है फिर आप उसको रोना रोते हो देखो आरेक्षन चला गया देखो सम्मिधान पे खत्रा है देखो दुस्मन हमारा ऐसे कर रहा है देखो राज सत्ता चली गई देखो हम गुलाम होने जा रहे हैं हमारी फिर वही स्तिती होने वाली है कि हमारे आगे थूप के लिए घड़ा बंदेगा और पीछे जाड़ो बंदेगी कितना इमोसला करके आप ड़राते हो इतना डराते हो और फिर कहते हो कि आप क्या सहिए करेगा उससे सहिए भी आप लेते हो मगर रिजल्ट नहीं बताते आप कभी आपने कभी रिजल नहीं बताया कि 78 से लेके अब तक कितनी चीजें जो बावा साब की चली गई या आपकी होते हुए वो आप रुकवा पाए या जो आपके अधिकार और जो थे वो कितने बढ़वा पाए और आपके होते सोते ये अधिकार डे बाए डे क्यों जा रहे हैं जबकि हमारे जैसे कारे करता साधान कारे करता आपको पैसा भी दे रहे हैं आपको समय भी दे रहे हैं आपकी अधिविसन में भी आ रहे हैं आप जहां कहते हो वो बात मानते भी हैं तो आप जब ये कहते हो कि सारे बाम से फेक हैं, विचार एक है तो आप किसको बेवको बनाते हो सामने वाले को वो तो विचारा अपने पैसे दे के अपनी जुम्मधारी पूरी कर देता है मगर आप उसके पैसे लेके पाप में भागिदारी होते हैं क्योंकि संग्ठत होना बाबा साब ने कहा है और आप संग्ठत होने का काड़े कर रहे हैं मगर एक दूसरे के आप जानी दुस्मन है जानी ऐसे भी सीन आये हुए हैं कि जब आपस में आपने संग्ठत तोड़े हैं तो किसी आदमी को बंधक बना लिया उस पे पहरे लगा दिये कहीं आपने पुलिस लगा दी कहीं आपने संग्ठत के जो सीधे साधे लोग हैं उनका इस्तमाल करके उनके हाथ में डंडे पकड़ा दिये किस के खलाफ अपने ही समाज के आदमी के खलाफ अपने ही कारे करता है खलाफ आपने पोड़् लगा दिये, आपने परिचार कर दिया आप उसको बदनाम कर रहे हैं किसलिए ताकि लोग इसको चंदा ना दें, इसको पैसा ना दें मुझे चंदा दें, मुझे पैसा दें वे बयापार कर रहे हो तो आप क्या ऐसी भी खबरें आ रही है पुष्टी इसकी है मगर वो लोग करेंगे नहीं इसलिए मैं ऐस पुष्ट इसको बोल रहा हूँ जो लोग देते हैं अगर वो वेरिफाई करेंगे तो उनको पता चल जाएगा कि इसमें कितनी हकीकत है क्योंकि खबरें ऐसे ही नहीं आती खास तोर से समण समाज की तो यह जो बातें आप कहते हैं बार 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 के बाम सेफ हमारी मा हैं तो थोड़ा सा ध्यान से देखिए कि आपकी मा के बहुत सारे टुकड़े आप जैसे लोगों नहीं किये हैं इसको इमोशनल मत बनाईए आप यह देखिए कि आपके जो संग्ठन हैं उस संग्ठन में आप कारे करताओं को मिलने नहीं देते जबकि वो कारे करता मिलना चाहे दे मतलता कारे करता आप से ज़्यादा समझदार है जिसको आप समझाने जा रहे हैं वो आप से ज़्यादा समझदार है की बहुत सारे सरकारी संधन है जो center government के है state government के है जो corporations के है जो public departments है बहुत सारे इसे ज़ादा दस ये गुणा 20 ये गुणा वो हैं जो private sector में है इसे ज़ादा मजदूर हैं इसे ज़ादा किसान हैं बेबस लोग हैं इसके अलावा धमिक लोग हैं, धमिक लोग बामसेफ में नहीं आते, इसके अलावा जो मानिटिक लोग हैं वो बामसेफ में नहीं आते, मतलब बामसेफ बेसक कुछ भी कहे मगर रिप्टेंटेशन उसका बहुत कम है, मगर फिर भी इस मात में अच्छा है कि उसके पास एक व से हमारे अलग होने से विचार की हत्या अपने आप ही हो जाती है जब वो कहता है कि ये पूरा का पूरा जो बैकवर्ड है या जो माइनोटी है या जो सुलकास्ट है ये उन लोगों का एक फैडरेशन है और वो जब फैडरेशन जो इसमें बांट सेफ में F आता है जब उसको बैटिये लग कर दिये फैडरेशन के आपके तो इतने साई टुपड़े होगे कहां फैडरेशन रहा बैतर होता कि बांट सिफ के पास एक बड़ा प्लान होता जिसमें वो सारे धमिक लोग हरत रहके सारे जितने भी इस्टूशन लोग हैं उन सबको जितने भी किसान मज़ मेरा बांट सिफ दूसरे बांट सिफ से कैसे जीते मेरे बांट सिफ का अधर्च दूसरे बांट सिफ के अधर्च को कैसे डाउन करे मेरा कारे करता मेरे पास रहे दूसरे बांट सिफ का विचार ना सुने ये सबसे बड़ी हानी समाज में हुई है 78 के जब तूटने के अच्छा काम ये है कि हम दूर की बात ना सोचके अपने पड़ोसी से बना के रखें क्योंकि अगर हमारे बच्चे को कोई दिक्कत होगी तो सबसे पहले हमारा पड़ोसी ही हमें बचाने आएगा उसकी समझ बहतर है आपकी समझ बहतर नहीं है आप हमेसा क्या कहते हो ये हमारा दुस्मन है ये हमारा दुस्मन है ये हमारा दुस्मन है इतने लंबे लंबे भाषण देते हो अगर आप अध्यक्ष हो तो क्या तीन गंटे का भाषण पिला हो गई आप अगर चीफ गेस्ट बना दिये तो जरूरी है कि आपको लंबा भाषड देना ही देना है बन्ला आपको शौट में टाइम बचना नहीं आता आपको अपनी बात को कम सब्दों में कहना नहीं आता लंबे लंबे भाषड पेलते हो लोग बोर हो जाते हैं और भाषड कहा खतम होगा ये हमारा दुस्मन है और ये हमारा दुस्मन है आपने घोल घोल के दुस्मन बता दिया हर एक बच्चे की जवाल पे दुस्मन है तो आप काम किसका कर रहे हो दुस्मन होगा या दोस्त होगा सारा काम आपने जीवन वर्ग दुस्मन बताने में किया दोस्त बताने में काम नहीं किया आपने आपको ये पताई नहीं कि आपके दोस्त कौन से हैं उनसे दोस्ती कैसे होती है आपका constructive वर्ग नहीं है negative वर्ग है ठीक है आपको अपने सत्रू की अपने दुस्मन की पहचान करानी चाहिए मगर दुस्मन की और सत्रू की पहचान कराने से दुस्मन और सत्रू अलर्ट होता है और वो जितना ज़्यादा आप उसकी पहचान करा होगे उतना ज़्यादा अलर्ट होगा उतना ज़्यादा अपनी सक्ती को ठीक करेगा और जब आप दोस्तों की पैचान करने लाइक नहीं है या दोस्तों का जिक्र नहीं करते हैं या अपने ही दोस्तों को आप अलग अलग कर देते हैं अपने ही दोस्तों में दोस्तों ही पैदा करते हैं आपको ये पता है नहीं कि सरकारी करमचारी जो बामसेफ़ नहीं आता वो भी आपके समझ समाज के दोस्त हैं आपको ये पता है नहीं कि जो धम के लोग हैं वो सारे आपके दोस्त हैं आपको ये पता ही नहीं कि जो एकॉनमिक में काम सेक्टर में करते हैं। वो आपके दोस्ते हैं, आपको ये पता ही नहीं कि छोटे बोटे जो दचार संग्डनेये या आपके दोस्तенти capture हैं。 चाहिए बाकी जो आपके दुस्मन है उसने तो सारे संटर इकटे कर लिए तुकि वो constructive work ज़्यादा कर रहा है negative work नहीं कर रहा है वो कभी नहीं कहता कि आप लोग दुस्मन हैं वो कहता है कि देखो align कहां हो सकता है aligns कहां हो सकता है कहां गठ जोड़ हो सकता है गठ जोड़ पर ही चल रहा है पूरा देश मगर आपको गठ जोड़ में कोई दिल्चसपी नहीं है उसकी कोई जानकाई नहीं है आपने कार्य करता उतक्ताओं को अपने भाशन को कभी यह इस में लिया, एक सिंगल भाशन नहीं है, कि हम अपने दोस्तों की पहचान करें, हमारे कौन-कौन से दोस्त हैं, होना ये चाहिए, कि आपको 3% ΕनरJी इस बात में लगाने चाहिए, कि आपका सत्र कौन है, आपका दुस्मन कौन है, आपको हानी पहुचाने वाला कौन है, कौन है जो आपका अपूशन में है। और 97% आपको 97% एनरजी इस बात में लगानी चाहिए, ये सिखाना चाहिए कि आपके दोस्त कौन से हैं। आपके कहां कहां ऐसे लोग हैं जो आपसे दोस्ती कर सकते हैं और आपको फायदा होगा। जितना आप दुस्मन के वारे में, सत्रु के वारे में बात करते हैं, वो अतना ज्यादा मजबूत होता जाता है, उसको दोस्ती करनी आती है। आप नहीं सीखे उस से कि उसको दोस्ती करनी आती है वो दोस्ती क्यों कर रहा है आप जिसको कहते हैं कि वो 3% है 3% है वो 3% दोस्ती करकर के 60% और 70% हो जाता है और आप 85%, 85% जिसको चिलाते हैं आप आपस में ही लड़ लड़ के, लड़ लड़ के, लड़ लड़ के 3% रह जाते हैं मतलब आपका affirmative या आपका positive या आपका अच्छा काम में ध्यान नहीं है आप वो negativity सिखा रहे हैं जानी कि आप जो सिखा रहे हैं, घरना ज्यादा सिखा रहे हैं आप प्यार कम सिखा रहे हैं यह basic नीती जो भगवान बुद्ध ने जिस पर विजय प्राप की थी क्योंकि उन्हें 1% भी कहीं घरना नहीं सिखाई सारी उन्हें प्यार सिखाया और वो जीत गए बाबा साब अम्बेट करने कहीं कोई घरना नहीं सिखाई आपने उनके सहाइटे से वो चीज उठाई जो चीज वो सिर्फ यह बता रहे हैं कि यह चीज मेरे साथ ऐसे होती है यह लोग परिशान करते हैं आपने उसी का बखान करा और उसी से लोगों को ड़ाया और उसी से लोगों को समझाया बावा साब अमिट करका वो सिध्धानत आप नहीं जान पाए जिसमें बावा साब अमिट करने आपको ये कहा संग्ठित रहो, संग्ठित रहो, संग्ठित रहो मतलब कितने कमाल की बात है कि आप संग्ठत रहने की बात करते हैं और संग्ठत रहने का काम नहीं जानते दोस्तों को जानते नहीं दोस्तों को संग्ठत नहीं करते ये जो हजारों संग्ठन हैं आज के समय कभी कोई ऐसी पॉलिसी ऐसा प्लान आपके दिमाग में नहीं आया कि इनको संग्टत किया जाए इनको इखटा किया जाए क्योंकि संग्ठन सकती है इसको कहते कहते आप ठक जाते हैं मगर इसको apply नहीं करते इसको जानते नहीं है ये बात मान लीजिए आपके अंदर organization setup या power नहीं है आप negativity पे खड़े हुए है वरोधावास पे खड़े हुए है और ये वरोधावास इतना जादा ये negativity और ये लड़ाई इतनी जादा है कि आप दुस्मन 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 पढ़ाते पढ़ाते आपने अपने ही लोगों को दुस्मन कर दिया और उनी से आप दुस्मन निकालने हैं जिसको दुस्मन कहा रहे हैं उससे लड़ने की बात तो चली गई अब तो आपस में आपके संग्ठन लड़ रहे हैं पद पत्रिष्टा के लिए लड़ रहे हैं मैं प्रधान रहूंगा, मैं प्रधान रहूंगा, मैं प्रधान रहूंगा, मेरी बात नी सुनी, मेरी बात नी मानी, मेरे साथ ऐसा हुआ, मेरे साथ ऐसा हुआ, संग्ठन के टुकुले पे टुकुले पे टुकुले करते जा रहे हैं, और क्या सिखारे कारे करता को, इसका संग्ठन नहीं छोड़ना है, इसके प्रधान को नहीं छोड़ना है, इसका प्रधान कैसी नहीं कैसे डाउन होना चाहिए, तुम्हें दूसरे संग्ठन में नहीं जाना है, ये संग्ठन हमारा है, वो आदमी अच्छा नहीं है, वे क्या कर रहे हो, क्या सिखा रहे हो, क्या व का मतलग होता है कि संग्ठ तिना है संठना है और उस फेयरटेशन के आपने F अलग कर दिया E अलग कर दिया कर दिया Re La Ka कर दिया महिला सारी आतीज चाहिए अच्छारि कर्मचारी हैं वो आने चाहिए थे जितने सिक्षक हैंगे रहतीजिते प्रॉफिसर हैं वो आने चीए थे जितने इंस्ट्रूट्टल एरिया में हैं चाहे वो फोर्ट्स के लोग हैं चाहे वो मेडिकल के हैं या साइंस के हैं उन्हों लोगों से घर भढ़ जाना चीए था उनसे दोस्ती होती उनसे मैत्री होती जितने धमिक लोग हैं वो सारे आते, जितने बच्चे हैं वो सवाते, उनका प्लान मनाना चीए था और आपने प्लान क्या बनाया? मैं अध्यक्ष रहूं, संग्ठन तूटे तो तूट जाए और कारेकरता कैसे त्यार करे? जो संग तोड़क के साथ रहते हैं यानि संग तोड़क दोस में, दोस ही नहीं मानते, आप तोड़ने वाला जो संग्ठने उसको भी मानता है और जिसका संग्ठन तूटा है उसको भी मानता है. यानि दोनों खुस हैं, किसी को अफसोस नहीं है कारे करताओं का दिमाग आपने इस बात में लगा दिया कि उस संग्ठन से आपने ठीक नहीं था आत्मी ये ठीक नहीं था जो मूल उद्दे से विचार का था कि हमको एक साथ रहना है वो कारे करता कि दिमाग में भी नहीं आने दिया कि ये कर क्या रहे हो तुम आपस में ही अगर टूटोगे और तुम कहानियां गड़ोगे तो तुम पिचाजी परसंट कहा हो तुम तो एक परसंट भी नहीं हो ये बात कारे करता कि दिमाग में ही नहीं आने दी कारे करता को गुलाम बनाया मांसिक रूप से गुलाम बना दिया बुराया इसलिए था कि तिरे को जागरित करेंगे तुझे जगाएंगे और उसको मानसि गुलाम बना दिया कितना बड़ा मानसि गुलाम बना दिया इतना बड़ा मानसि गुलाम बना दिया कि वो आपकी गलती को देखनी रहा है इतना बड़ा मांसी गुलाम कमाल का बना दिया आपने मतलब आपने अपना भक्त बना दिया उसे उसकी सोच ने समझने की सक्ति खतम कर दी कहां उसकी सोच को बढ़ा न था और कहां वो आप से प्रसन भी नहीं कर रहा है कि ये क्या किया आपने हमको बलाया था एक खट्ट होने के लिए खट्टा होने के लिए और हमको तोड़ दिया कोई भारत का कारेकरता किसी भी संक्ठन का नहीं चायता कि संक्ठन तूटे और कोई नियता नहीं चायता कि संक्ठन आपस में खट्टे हो ये well fact है जाना हुआ सच है ये इसलिए जो कारे करता इसका वरोद करता है उस कारे करता को उसका निता निकाल देता है उस पे चार्ज लगा देता है उसको परिसान करता है यहां तक भी देखने के लिए आया है कि जब संख्थन तोड़ने में किशी ने संख्थन का वरोद किया है तो लट लेके वहाँ लोग खड़े कर दिये गए वहाँ उसको कमरे में बंद कर दिया गया वहाँ पहरे बठा दिये गए उसकी पिटाई हुई उसके खिलाब पोश्ट लगाए गए अगर किशी ने इस आवाज को उठाया है कि संग्ठन नहीं तोड़ने चाहिए उनकी बेज्जती की गई उन पे लाचन लगाए गए कह दिया ये विरोधी दल का आदमी है पैसे खा गया ऐसे किया वैसे किया अरे सारी बात सचोंगी मगर संग्ठन तोड़ने का अपराथ तो सबसे बड़ा अपराथ है पुराने समय से बुद्ध के समय से है संग्ठोड़की माफी नहीं है किसी भी कारण से संग्ठ तूटे उसकी माफी नहीं है तुम्हें तूटना है जाओ जाके मर जाओ संग तोड़ने का क्या मतलग है तुम संग से उपर होगे तुम संग्ठन से उपर होगे तुम व्यत्ती में चलेगे तो संग्ठन का विचार कहा रहा कहा महापुरसव का विचार रहा इसलिए हर कारेकरता को सोचना चाहिए देखना चाहिए कि यहां मांस से गुलाम बनने आये हो या जागरत होने आये हो या इखटे होने आये हो या संगठनों में तूटने आये हो और अगर किसी कारे करता में बोलने की समझ नहीं है कहने की समझ नहीं है तो यहां कर क्या रहे हो जब तुमारी बोलती बंद है जब तुम्हारा विचार बंद है, जब तुम्हारी आवाज बंद है, तो तुम जिसको दुस्मन बता रहे हैं, उससे जीतोगे कैसे, तुम्हारी तो आवाज बंद कर रखिये, तुम तो बोलने सकते, तुम तो आपस में मिलने सकते, तुम तो किसी संग्ठन में आ जाने सकत जब तुम इखटे नहीं हो सकते, बोल नहीं सकते, आजा नहीं सकते, बात नहीं कर सकते, विचार नहीं कर सकते, तो मरे हुए लोग हो, तुम जागरित कहा हो, अगर जागरित होते तो ये संख्ठन तूटते क्यों, ये गुलामी आती क्यों, ये संविधान जाता क्यों, ये स चार के आठ शोट के बढ़िसके चौशके एकड़ाट के 1220 की जो सारे के शारे संख्टन बनते जाuger दिए, यह क्यों बनते हैं अगर सूम जगरत होते हैं। तो कैसा कारेकरता पैदा किया, मरा हुआ पैदा किया, वैचारिक नहीं किया, जिंदा नहीं पैदा किया, भक्त पैदा किया, गुलाम पैदा किया, बोलता नहीं है, या उसको खिद लिया, कि तू पैसा एक खटा करके ला, कुछ पैसा मैं तुझे दूँगा, कुछ मैं रख पूच रहे हैं, सारे जितने भी भारत के 10,000 संग्ठन जो समढ़ समाज के हैं, जिनकी वैसे आज हम गुलाम हैं, जिनकी वैसे हमाई लोग मांसिक गुलाम होके भक्त हो गए, जिनकी वैसे आज समिधान खतम हो गया, क्योंकि जब बच्चे इत्यास लिखेंगे, तो वो यह मांसिक गुलाम थे, यह मिले हुए थे, इन्होंने आपस में मिलके कभी आवाज नहीं उठाई, यह संग्धित हो, संग्धित हो कहते रहते थे, मगर बावा साब का कतल करते थे, बुद्ध के, संग के, सिध्धान का कतल करते थे, संतों और महाप्रुसों की जो संग्ध थी उसका कतल करते थे ये निहायत ही बेवकुफ लोग थे जिनोंने बावा साब की लाई हुई मेहनत को बावा साब के नाम से ही बावा साब के संधन बना कर ही खतम किया आप उसमें शामिल मत हुईे आप अगर समझदार हैं तो हट जाएए अगर आप हट जाएंगे तो यह संग्ठन के नेता अगले दिन ही मिल जाएंगे क्योंकि यह संग्ठन के नेता बहुत ज्यादा मौका परस्त हैं आपको नहीं नहीं बातें सिखाएंगे कि यह ऐसा होता है वैसा होता है अगर आप इस बात प्याड़े रहना कि संधन का मतलब संधन होता है तूटना नहीं अगर आपका कोई ego का value है आपको कोई प्रधानी चाहिए तो आप निकलो यहां से और वो नहीं निकलेंगे क्योंकि उनका मजबूत इस्थम बना हुआ है तो आप उनको छोड़ दीजिए आप सारे कारेकरता इखटे हो जाएए अगर आप दस बज के दो मिनट पे इखटे हो जाएंगे तो ये दस बज के तीन मिनट पे सारे के सारे नेता इखटे हो जाएंगे क्योंकि इनको भाशर देने की अदत है इनको बीच की कुर्सी चाहिए, इनको माला चाहिए, इनको पोजिशन चाहिए, इनको प्रसंसा चाहिए, इनको सम्मान चाहिए और इनको आगे भी बहुत कुछ चाहिए ये उसके बिना जिंदा नहीं रह सकते, आप रह सकते हैं, इसलिए आप बराय महरवानी के इनको बोलिए, जानिए, ये मानते हैं ठीक हैं, खटे होते ठीक हैं, वनना आप छोड़ दीजिए, और इसमें देरी मत कीजिए, क्योंकि ये आपात काल है, ये अपात काल है, ये अम ही हैं बावा सावंबेट करके और बुद्ध के इत्ता धन्यवाद के इत्ता धन्यवाद कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल